घर घर भगवा लहरा देंगे, दुश्मन को धूल चटा।
अगर आप यहाँ रह रहे हैं, यहाँ की खा रहे हैं, यहाँ की गा रहे हैं, यहाँ सांस ले रहे हैं, यहाँ का पानी पी रहे हैं, तो आपको भारत माता कहना पड़ेगा।
जब बात धर्म पर आ जाए हम अपना।
इन लोगों को जूते मार मार के भगाऊंगा। कायदे में रहेंगे तो फायदे में रहेंगे, अन्यथा इनको इनकी औकात।
ये भाई साहब हैं पिंकी चौधरी उर्फ पिंकी भैया उर्फ भूपेंद्र तोमर। इन्होंने लोकसभा सांसद दानिश अली की तस्वीरों का पायदान बनाया और उस पायदान को अपने हिंदू रक्षा दल का जो कार्यालय था उसके आगे लगा दिया, वो भी तीन चार जगह पर। जैसे ही ये दफ्तर में आ रहे हैं और दफ्तर से बाहर जा रहे हैं तो ये और इनकी शाखा के जितने दल के लोग हैं वो अपने जूतों की गंदगी साफ करके उस दफ्तर में प्रवेश कर रहे हैं और वहाँ से एग्जिट कर रहे हैं। एक चुने हुए लोकसभा सदस्य की आज हमारे देश में इतनी ही हैसियत बची है और दानिश अली साहब का कसूर सिर्फ इतना है कि वो एक अल्पसंख्यक समुदाय से आते हैं। मामला आप सबको पता है कि कुंवर दानिश अली साहब को ही भड़वा बोला गया, उनको मुल्ला, कटवा, उग्रवादी, आतंकवादी, ओए मुल्ले, ओए कटवे, ओए भड़वे, ओए आतंकवादी, मैं तुम्हें बाहर देखता हूँ, ये क्या बोल रहा है, इसको नोट कर लो। ये शब्द थे किसके? भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा सांसद दक्षिणी दिल्ली से जो है रमेश बिधूड़ी जी के। उसके बाद बीजेपी IT cell ने पूरा प्रोपेगेंडा रचा कि जो मुस्लिम समुदाय के सांसद हैं कुंवर दानिश अली साहब, इनको ही एक तरीके से डिस्क्रेडिट कर दो, इनको बदनाम कर दो और सारा का सारा भंडाफोड़ इसके ऊपर कर दो। वो एक कहावत है ना कि ये लोग पीटते भी हैं और पीटने के बाद रोना आता है तो रोने भी नहीं देते हैं। तो आज इस समुदाय के साथ और इस समुदाय के जनप्रतिनिधि कुंवर दानिश अली साहब के साथ ऐसा ही हो रहा है। उनके खिलाफ ही अपशब्दों का इस्तेमाल किया गया, उनके खिलाफ ही ऐसे लफ्ज बोले गए जिसके चलते संसद में नेक्स्ट टाइम वो उस कुर्सी पर बैठेंगे तो बहुत लज्जा के साथ उन्हें अपना स्थान ग्रहण करना पड़ेगा। पूरे देश में जो कुंठित मानसिकता वाले लोग हैं वो इस घटना के बाद कुंवर दानिश अली को शक की नज़र से देखने लगे हैं। और जब विपक्ष ने बड़ी संख्या में मांग उठाई, जो सेकुलर लोग हैं उन्होंने मांग उठाई, अमन परस्त लोगों ने मांग उठाई कि सांसद रमेश बिधूड़ी के खिलाफ एक्शन होना चाहिए, तो पहले तो <clears throat> बताया जा रहा था कि लोकसभा अध्यक्ष ने उनको चेतावनी दी है और चेतावनी इस कारण से दी गई है कि आगे अगर ऐसा होगा तो तुम्हारे ऊपर एक्शन होगा। फिर खबरें ये भी आई कि गृह मंत्री जो हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह हैं, उन्होंने इनके इस कंडक्ट पर माफ़ी भी मांगी है। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला साहब को फिर विपक्ष के सांसदों ने चिट्ठी लिखी बाकायदा कि ये रमेश बिधूड़ी हैबिचुअल ऑफेंडर है, ये ऐसा ही जो विपक्ष के सांसद हैं उनके साथ उलझता रहता है। कई नेताओं ने चिट्ठी भी लिखी, वीडियो भी बाकायदा जारी की, मीडिया में भी बाइट दी कि देखिए ये आदमी इसी प्रकृति का है, आज से नहीं, ये कई लंबे समय से अपने राजनीतिक करियर में इसी तरह का काम करता है। हमने आप इनकी वीडियो भी हमारे ही चैनल पर अच्छे तरीके से दिखाई थी कि इन्होंने किस तरह से किसानों के प्रति भी अभद्रता की थी। जो जो आवाज़ उठाने वाले लोग हैं उनको दबाने के लिए उनको चाहे इन्हें आतंकवादी बोलना पड़े या खालिस्तानी बोलना पड़े या देशद्रोही बोलना पड़े, ये उसी मुहिम का हिस्सा होते हैं जो तथाकथित हिंदुत्व के ठेकेदार जो नाटक करते हैं ना, वही काम ये करता है। तो भाई साहब बीजेपी IT cell ने सोचा कि ऐसे तो तुम्हारा जो दक्षिणी दिल्ली से ये सांसद है, इसकी तो पब्लिक के दबाव में आके टिकट काटनी भी पड़ सकती है अगर जनता इतनी बड़ी संख्या में नाराज़ हो रही है। उनके साथ में जो लोग बैठे थे, रविशंकर प्रसाद बैठे थे और पूर्व स्वास्थ्य मंत्री थे वो भी बैठे थे, वो भी खिलखिला रहे थे, हंस रहे थे। और जब उनको भी लगने लगा कि देखिए दबाव बढ़ रहा है, तुम भी हंस रहे थे, तो तुम्हें जो मुस्लिम वोट जो मिलते हैं उनमें कहीं ना कहीं कट लग सकता है, तो उन्होंने तो अपना स्पष्टीकरण जारी कर दिया कि हमें तो समझ में ही नहीं आया था चल क्या रहा, तो वैसे ही किसी और बात पर हंसी ठहाके लगा रहे थे, हमें नहीं पता रमेश बिधूड़ी क्या कह रहा था। तो उसके बाद बीजेपी IT cell ने एक एक स्टेप अपनी गोदी मीडिया के सहारे, सोशल मीडिया के सहारे रमेश बिधूड़ी के द्वारा दिए गए स्टेटमेंट को कंडम करने की बजाय उल्टे दानिश अली साहब को ही बदनाम करने की कोशिश कर दी और बाकायदा कुछ सांसदों ने चिट्ठी भी लिखी लोकसभा स्पीकर को उसी अंदाज में कि देखिए इन्होंने प्रधानमंत्री के लिए नीच शब्द का इस्तेमाल किया था कुंवर दानिश अली साहब ने, और इनको तो बहुत बड़ी सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए, ये हमेशा इसी तरह की बातें करता रहता है। ये जिनके खिलाफ, जिनके जो पीड़ित है कुंवर दानिश अली साहब, उनके प्रति इतनी जाहिलियत के शब्दों का इस्तेमाल किया गया, उनको बदनाम किया गया, उनकी स्थिति हमने आपको दिखाई थी। तो उन्हीं के प्रति इस तरह का रवैया बीजेपी का सांसदों का होने लगा, तो पूरा प्रकरण फिर ये गोदी मीडिया में भी धीरे धीरे चलने लगा कि किसी न किसी तरह कुंवर दानिश अली साहब को डिस्क्रेडिट कर दो। तो अब खुलेआम IT cell ने अपना काम कर दिया, बीजेपी की सांसदों ने अपना काम कर दिया, तो ये ठेकेदार कहाँ पर पीछे रह जाएंगे? सिलेबस तो इनको भी जाता ना, सबको सर्कुलेट किया जाता है कि तुम भी कुछ ना कुछ ऐसा करो कि कुंवर दानिश अली साहब के ओपोजिशन में हमारा बहुत बड़ा हिंदू तबका खड़ा हो जाए और हमारे सांसद रमेश बिधूड़ी ने जो अपशब्द बोले हैं वो जायज़ लगने लगे। तभी ये तस्वीरें सही निकल कर सामने आ रही हैं। कुंवर दानिश अली साहब की तस्वीरों का पायदान बनाया जा रहा है, जूतों की गंदगी अच्छे से साफ करके तब हिंदू रक्षा दल के दफ्तर में घुसा जा रहा है। हिंदू रक्षा दल के ये राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं और गाजियाबाद और इसके टच करता दिल्ली का जो एरिया है वहाँ पर इनका प्रकरण ये हमेशा से चलता रहता है। टॉपिक आपको बताइए इनका क्या टॉपिक होते हैं। इनको पूरा मुस्लिम समुदाय से नफरत है। इन्होंने स्टेटमेंट भी दिया था, हमने आपको दिखाया था कि इन्होंने जो ये भूपेंद्र तोमर हैं, पिंकी भैया है, इन्होंने बाकायदा कहा था कि अगर भगवान के दया से मैं संसद में चला गया तो इन जिहादियों की, इन मुल्लों की मैं शक्ल देखना भी नहीं पसंद करूंगा, वहाँ पर इनकी शक्ल भी दिखाई नहीं देगी। ये इन्होंने खुद स्टेटमेंट दिया था और हब हद पार कर दी। मुझे बताइए कसूर क्या है भाई? दानिश अली साहब का कसूर सिर्फ यही है कि वो मुस्लिम समुदाय से है, और क्योंकि तुम मुस्लिम समुदाय के लोगों को जिहादी, आतंकवादी, उग्रवादी समझते हो, देशद्रोही, पत्थरबाज, आतंकवादी समझते हो, इसीलिए उनकी तस्वीरों को आप इस तरह से पायदान बनाकर अपमान करेंगे। क्या उनकी इज्जत नहीं है? तुम्हें पता है कि तुम्हारा बाल नहीं उखड़ेगा, कुछ नहीं होने वाला, तुम्हारी सरकार है और सिलेबस भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से तुम्हें दिया जा रहा है, उन्हीं के उंगलियों के इशारे के ऊपर नाच रहे हो, हिंदुत्व का चोला ओढ़कर तुम सरेआम समाज में विष फैला रहे हो, न बच्चों, महिलाओं और बुजुर्गों की फिक्र कर रहे हो, सबको एक नफरत की आंधी में झोंकते चले जा रहे हो, जिसमें बलि का बकरा तुम किसको बना रहे हो? जो पीड़ित है कुंवर दानिश अली साहब, लोकसभा के सांसद चुने हुए, कि उनके कुछ राइट्स नहीं है, उनकी कोई छवि नहीं है। अगर उनको वो पीड़ित हैं, तुम्हें अपनी टिकट बचानी है भारतीय जनता पार्टी को, रमेश बिधूड़ी को अपनी पार्टी से किनारा नहीं करना है, ब्रजभूषण से ही नहीं किया था, अजय मिश्रा टेनी गृह मंत्री उनसे ही नहीं किया था, तो रमेश बिधूड़ी से कहाँ करेंगे? तो अब उसको जायज़ ठहराने लग जाओ। इनका मकसद यही है कि तुम्हारी विष फैलाने के लिए जो जो संस्थाएं पसरी पड़ी हैं, जो बीजेपी का पूरा IT cell है, गोदी मीडिया है, इसके सहारे तुम कोशिश करो कि रमेश बिधूड़ी साहब ने तो देखी देशभक्ति का काम किया, राष्ट्रभक्ति का काम किया है, इनको इनकी असल औकात दिखाने का काम किया है, चाहे इनके पास एक सबूत भी ना हो। बाकायदा कुंवर दानिश अली साहब ने कहा भी कि मैं चुनौती के साथ कहता हूं कि रिकॉर्ड पर सारी चीज़ हैं, जांच करवा लीजिए, मैंने इसी तरह के किसी भी शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया, मैंने कोई ऐसे शब्द नहीं बोले जो असंसदीय हों, मैं एक पर्टिकुलर समुदाय से हूं, इसलिए भारतीय जनता पार्टी का कुंठित व्यवहार ऑन रिकॉर्ड देखने को मिला था। और उन्होंने कल बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोला भी कि मेरे खिलाफ जो भारतीय जनता पार्टी ये माहौल बना रही है, इसके चलते हो सकता है कि मेरी भी ये मॉब लिंचिंग करा दे, और हो भी सकता है। इस तरीके से इतने लोगों को आप अपनी मंडली बनाकर, उनकी तस्वीर का पायदान बनाकर गंदगी उनसे पूछ रहे हैं, उनके प्रति घृणा लोगों के अंदर भर रहे हैं, तो कोई सनकी स्वभाव का होगा, कोई होगा मोटे दिमाग का, और कोई ज़्यादा ही तुम्हारे प्रभाव में उनके अंदर का हिंदुत्व कोई नौजवान होगा, माइंड वॉश जिसका तुमने कर रखा है, तो वो इस तरह के काम को अंजाम भी दे देगा, क्या फ़र्क पड़ता है।
उसको भी जायज़ ठहराने लिए आ जाएँगे। मैं तो कह रहा हूँ संसद में और कहीं पर भी अगर मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति को अगर मार भी दिया जाता है आज के दिन, तो वो भी ये लोग जस्टिफाई करने के लिए आ जाएँगे कि राष्ट्रहित के लिए सही हुआ है, देशभक्ति के लिए, हमारी भारत माता की ये लोग जय के नारे नहीं लगाते हैं, इसलिए ये काम तो होना ही चाहिए था, इसलिए संविधान और कानून को भी इसके ऊपर एक्शन नहीं लेना चाहिए, ये तो राष्ट्रहित का काम है। ये इन लोगों की सोच है। 2024 का चुनाव आ रहा है भाई साहब, सांप्रदायिकता फैलाने के अलावा इनके पास कोई चारा ही नहीं है चुनाव में जाने के लिए। ये पूरी की पूरी कोशिश करेंगे कि हम ही हिंदुओं के रहनुमा हैं और सामने मुस्लिम समुदाय का कोई व्यक्ति बिल्कुल नाकसूर, कोई उसका कसूर नहीं है, ईमानदार है पूरी तरह से, फिर भी ये उसको जिहादी, आतंकवादी, पत्थरबाजी, देशद्रोही करार देकर अगर उससे इनका एक दो वोट का भी फायदा होता होगा तो भी करेंगे। इनकी ये चाल है। और आजकल आम हो गया है इस तरह की, लोग कहीं पर नमाज पढ़ रहे हैं, वीडियो बनाने लग जाते हैं कि भाई मैं इसके पास जा रहा हूँ, अभी देखिए मैं सारा का सारा वहीं नाट्यक्रम करूँगा और तुम मेरी वीडियो बना देना और मैं वायरल कर दूँ। क्योंकि आजकल ऑफलाइन मोड बहुत कम हो गया, लोग उन्होंने रैलियों में जाना कम कर दिया है। जब से ये अन्ना हजारे वाला आंदोलन हुआ था, उसके बाद निर्भया वाला आंदोलन हमने देखा था किस तरह से बड़ी संख्या में लोग जुटते थे। बाद में लोगों को पता चला कि ये अन्ना हजारे वाला तो आरएसएस वाला ही था, और उससे पहले भी इसी तरह के कई आंदोलन हुए थे जिसमें जनता को ठगा गया, उनकी भावना के साथ खेला गया और बाद में अपना कांटा सिद्ध कर लिया गया। तो जनता अब जाने नहीं लगी है। महिला पहलवानों का आंदोलन था, उसमें हमने देखा कि लोग बहुत कम संख्या में जुटे थे और हमारी गोल्डन गर्ल्स वहाँ पर बैठी थी। जायज़ वो केस था, अभी उसका पता भी चल रहा है। तो लोगों ने इनको इतना ठग लिया है, लोग ऑफलाइन मोड में नहीं जा रहे हैं, तो अब ये ऑनलाइन मोड में सबसे ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं। नफ़रत फैलाने का जरिया इनका बन गया है कि मुसलमानों के खिलाफ जितनी फालतू जहर तुम उगल सकते हो वो उगलो, पर उसको वीडियो ज़रूर बनानी है। उत्तराखंड की मैंने वीडियो दिखाई थी कि वो मज़ार तोड़ने वाली जो महारानी थी, उसका मकसद असल मज़ार तोड़ना नहीं था, मज़ार तोड़ने के साथ साथ वीडियो बनवाना और उसमें जहर उगलना, पूरे मुस्लिम समुदाय को गाली गलौज करना, ताकि हिंदुओं को ये दिखाया जा सके कि ये तो हमारे देश द्रोही वाला काम करते हैं, हमारे देश के दुश्मन हैं, असल राष्ट्रवादी तो ये है ही नहीं। इनका मकसद ही यही होता है, इनको सिलेबस दिया जाता है, इनको फंडिंग दी जाती है, इनकी राजनीति का शॉर्टकट ही ये है। बहुत सरल है राजनीति में अपने पैर जमाने के लिए, क्योंकि हमारे देश की जनता भी काफ़ी बड़ी संख्या में बेवकूफ़ है, ये मानना पड़ेगा हमें। धर्म के नाम पर पढ़े लिखे लोग भी इसी डगर में गुजर जाते हैं, तो समझ लीजिए कि देश की जनता की भावनाओं के साथ खेला जा रहा है। और जो राजनीति और हिंदुत्व का इस्तेमाल करके कुर्सी पर आ जाता है भाई साहब, समझिए स्थिति किस कंडीशन के कारण है। और ये अभी नहीं हो रही है, मैं कई बार कह रहा हूँ, इससे पहले भी कह चुका हूँ कि तुष्टिकरण की राजनीति अब से नहीं हो रही है, हिंदू तुष्टिकरण की तो अभी हो रही है, इससे पहले कई साल पहले मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति खुलेआम इस देश में हुई है, इनकार नहीं किया जा सकता, आप सबको पता होगा इसका। पर अब जिस क्रूरता के साथ चीज़ें हो रही हैं, एक जनप्रतिनिधि तक को नहीं बख्शा जा रहा है। वैसी क्रूरता इतिहास में कभी नहीं हुई थी, इस लेवल की क्रूरता कभी नहीं हुई थी जिस तरह से अब अपने चुनावी मकसद के लिए छोटा सा कांटा निकालने के लिए जो पीड़ित है उसको ही एक तरीके से कसूरवार बना दो, तुम ही मुंसिफ हो, तुम्हारी अदालत है, तुम ही डेथ का वारंट लिख दो। इस तरह का व्यवहार किया जा रहा है एक समुदाय के व्यक्ति के प्रति। उनकी क्या इज्जत रहेगी भाई? वो अपने समाज में जाकर, उनकी कॉन्स्टिट्यूशन में जाके, लोकसभा के लोगों जाके क्या कहेगा कि बस मेरी तो हमारे देश की संसद में इतनी इज्जत है, और जो जितने भी ठेकेदार समाज में घूम रहे हैं, लोकतंत्र के मंदिर में आपने चुनकर भेजा है, पर हमारे समाज में तो कोई इज्जत नहीं है। हमारी तस्वीरों के साथ गंदगी पूछने का काम हो रहा है। ये है हमारा नया भारत। कहाँ जा रहा है साथियों, आपको सोचना चाहिए। जितनी ज़्यादा नफरत इस समाज में फैलेगी, हमारा समाज और हमारा धर्म जिनका ये चोला ओढ़ रहे हैं उतने ही पीछे जाता जाएगा। लोगों को सोचना चाहिए जो असल हिंदू हैं, असल सनातनी हैं, जो अपने मार्ग पर चल रहे हैं, सत्य और अहिंसा से चल रहे हैं, हमारे महापुरुषों के दिखाए गए मार्ग पर चल रहे हैं, उनको सोचना चाहिए कि आज हम अगर घर में बैठे हैं, शांति से जी रहे हैं, तो ये तथा कथित ठेकेदार और गुंडे किस्म के लोग हमारे धर्म के साथ किस तरह का खिलवाड़ कर रहे हैं। हिंदू रक्षा के नाम पर जो संगठन इन्होंने बनाए हैं, उनमें उसके जरिए अपने राजनीतिक मंशा कामयाब करने के लिए, बीजेपी के लिए माहौल तैयार करने के लिए, सांप्रदायिकता फैलाने के लिए हमारे नौजवान बच्चों को किस तरह से यूज किया जा रहा है, उनको भगवा और लाल गमछा पहनाकर। भाई साहब क्या हुआ, जितने लोग अब कितनी ज़्यादा बड़ी संख्या में एफआईआर लोगों के ऊपर हुई है, हिंदू समुदाय के लोगों को ही लीजिए, नूह हिंसा में जो हुए थे और जो लोग मारे भी गए हैं, कौन कोई पूछ रहा है उनको? दिल्ली दंगों में जो हिंदू समुदाय के लोग मारे गए थे, इन्हीं भारतीय जनता पार्टी के पाले हुए ठेकेदारों ने हेट स्पीच दी थी। आज उनका तो प्रमोशन हो गया, पर जो मारे गए थे लोग, जिनके ऊपर केस लगे थे, उनको कोई पूछ रहा है? कोई नहीं पूछ रहा। और लोग पता नहीं बेवकूफ़ हैं, पॉपुलेशन इतनी ज़्यादा है, बेवकूफ़ों की भी कमी नहीं है और बेरोज़गारों की भी कमी नहीं है, ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं। कुछ ना कुछ तो मनसा होती ही है, किसी का दिमाग को माइंड वॉश कर देते हैं। कुछ लोग असल हिंदुत्व के लिए काम भी कर रहे हैं, पर वो करने का ये तरीका नहीं होता कि आप अपनी कुंठा निकालेंगे। राजनीति के साथ आपको बिल्कुल अटैच रहना है। कोई बेकसूर बेशक से हो, पीड़ित मुस्लिम समुदाय से हो, उसके साथ भी आपको इस तरह की हरकत करनी है। आपकी स्क्रीन पर आराम से देख लीजिए आप, एक पोस्टर लगा है, वहाँ पर पैर पोछे जा रहे हैं, दूसरा पायदान आगे है, तीसरा पायदान आगे है, सब के सब। सबसे पहले ये पिंकी भैया हैं, ये अपने पैर पोछ रहे थे, उनके पीछे जितने भी नौजवान लड़के हैं भारी संख्या में देख लीजिए अंदर आ रहे हैं, बड़ी संख्या में और बड़ी संख्या में बाहर जा रहे हैं।
ये भाई कौन सा हिंदुत्व का काम हो रहा है? इनमें से किसी एक को भी अच्छे से पता है कि इंसिडेंट क्या हुआ है और जिनके ऊपर पैर तुम गंदगी साफ कर रहे हो, उस देश का जनप्रतिनिधि है, लोकतंत्र के मंदिर में हमारे संविधान ने और हमारे देश की जनता ने उनको बैठाया है। ये रिस्पेक्ट है। आगे आने वाले समय में फिर तो आप वही बता रहा हूँ कि अत्याचार की कोई सीमा नहीं रह जाएगी, किसी चीज़ को भी आप डर ठहरा दोगे। इसके पीछे प्रकरण क्या है वो भी मैंने आपको बता दिया। नहीं तो इन्हें बृजभूषण शरण सिंह से इस्तीफा लिया, पार्टी से नहीं, जिस पद पर बैठा रखा था कुश्ती संघ के पद पर, वहां से भी इस्तीफा लेने की हिम्मत नहीं हुई। वहीं बृजभूषण शरण सिंह कह रहा है कि मेरी टिकट कौन काटेगा, किसमें हिम्मत है, है कोई बराबर में, कौन है, कौन लड़ेगा मेरे। इनको वोट चाहिए भाई, वोट के लिए अगर आज मुसलमानों के प्रति नफरत परोसी जा रही है, किसानों को भी नहीं छोड़ा गया, महिला पहलवानों को भी नहीं छोड़ा गया, तो तुम्हारी क्या औकात रह जाएगी कल को। <laughs> कोई भी समाज का तबका हो, देखिए एक साथ तो सबके साथ अत्याचार नहीं हो सकता, टुकड़ों टुकड़ों में ही करेंगे, एक साथ सबके साथ कर दिया तो इतना बड़ा इनके ये कर्मकांड करने वाले इनके द्वारा पाले गए ये गुंडे ही हैं जो कभी कहीं पर इन्होंने विधानसभा में बैठा रखे हैं, कहीं लोकसभा में बैठा रखे हैं। ये एक सीमित ही अत्याचार कर सकते हैं, अपने क्षेत्र में कर सकते हैं, या किसी के ऊपर पर्टिकुलर पर्सनल अटैक कर सकते हैं, या एक ग्रुप के ऊपर कर सकते हैं, बेरोजगारों के ऊपर कर सकते हैं, किसानों के ऊपर कर सकते हैं। तो इतनी डाइवर्सिटी है हमारे देश में कि एक तबके के ऊपर ही अत्याचार करते हैं। तो जिस तरह से अंग्रेज़ों की नीति होती थी ना, फूट डालो और राज करो, और जो आवाज़ उठ रही है उसको इतनी दृढ़ता से कुचलो कि अगली आवाज़ उठे ही नहीं, ये इनका मकसद रहता है। एक एक करके सारी उठ रही आवाज़ों के साथ अंग्रेज़ों की तरह निपटते हैं, उनको कुचल डालते हैं, उनको इतना बदनाम कर देते हैं कि दोबारा उनकी उठने की हिम्मत नहीं है। ये मॉडर्नाइजेशन ऑफ ब्रिटिश रूल्स है। ब्रिटिश अंग्रेज गोरे हमारे ऊपर जो अत्याचार करते थे उसी को आधुनिक रूप में लाकर समाज में जायज़ ठहराया जा सकता है। और इसी कारण हम जो लोग अमन परस्त जो लोग हैं, भाईचारा के साथ जो रहना चाहते हैं, जो असल भारतीय है, वो चुप बैठे हुए हैं। इसी के कारण हमारे ऊपर अंग्रेज राज किए इतने साल, और इसी के कारण ही अब ये काले अंग्रेज हमारे ऊपर राज कर रहे हैं। जो कुर्सी पर बैठे हैं वो व्यक्तिगत तौर पर कैसे हैं नहीं है मुझे नहीं पता, पर राजनीति इस एंगल में परस रही है और प्रायोजित की जा रही है और वो हो रही है। जैसे ये चाह रहे हैं उसी चहलकदमी पर राजनीति चलती जा रही है। ब्रजभूषण को हमने देखा, ब्रजभूषण से पहले हमने किसानों के ऊपर जिनके बेटे ने थार से कुचल दिया था और वो ऐसे ऐसे उंगली उंगली करके किसानों को दिखा रहा था, कह रहा था कि इनको मैं देख लूँगा।
वहीं अजय मिश्रा तैनी छाती तान कर गृह मंत्रालय के गलियारे में आज तक चल रहा अपने पद पर बना हुआ है। इसी तरह रमेश बिधूड़ी भी बना रहेगा। कोई कुछ नहीं होगा इनका। भारतीय जनता पार्टी को वोट चाहिए। एक सांसद अगर जीत कर आता है, चाहे वो किसी भी तरह जीत कर आता हो, चाहे वो बलात्कारी हो, मर्डरर हो, गुंडा हो, मवाली हो, कुछ भी हो, अगर वो सीट निकाल कर लाता है, कितना ही वो बदतमीज आदमी हो, उनको वो सीट चाहिए कैसे भी करके। और जो एटीट्यूड जो भारतीय जनता बना रही है, जनता पार्टी बना रही है, इससे आगे आने वाला समाज बहुत ज़्यादा दूषित होने वाला है। लोग खुलेआम इस तरह की चीज़ें करेंगे, खुलेआम मुस्लिम समुदाय के प्रति इतनी नफरत परोसेंगे, उनके ऊपर इतना अत्याचार करेंगे, जिससे भारतीय जनता पार्टी के इनलाइन जो एजेंडा है वो सिद्ध हो सके और वो अपने एरिया में जितने भी वोटर्स हैं उनको बेसिक मुद्दों पर जवाबदेही तय करने की बजाय धर्म के मार्ग पर धकेल कर वोट बटोरा जा सके। ये भारतीय जनता पार्टी के आगे आने वाले समय में हर नेता करने की कोशिश करेगा। धर्म की राजनीति बहुत ही अलग लेवल पर जाने वाली है 2024 के चुनाव में। सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होगा। ये लोग जितने भी नफरती चिंटू हैं, सब के सब सोशल मीडिया पर आ गए हैं, जितने भी संगठन हैं, पूरी तैयारी इन्होंने कर ली है और इतनी नफरत परोसी जाएगी। सोशल मीडिया के माध्यम से वीडियो बनाएंगे जिससे काफ़ी बड़ी संख्या में लोगों का माइंड वॉश होगा, लोगों की राजनीतिक मंशा भी जागेगी, शॉर्टकट का भी पता चलेगा कि देखिए जो साहब थे कपिल मिश्रा, दिल्ली दंगों में उनकी क्या भूमिका थी, सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है एफआईआर रजिस्टर करने के लिए उनके खिलाफ, और उनको दिल्ली प्रदेश का अध्यक्ष, दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष बनाया जा रहा है। तो सबको ये चीज़ें पता चल रही हैं कि चीज़ें और पोर्टफोलियो भारतीय जनता पार्टी के राज में हासिल किस तरह से करना है, कोई नहीं चूकेगा। सब सोचेंगे यार एक ही जन्म मिला, यार कौन पूछेगा, इस जन्म को अच्छे से जी लेते हैं, कर लेते हैं अत्याचार और चढ़ जाते हैं इसी सीढ़ी के ऊपर। हर लोगों को जिनको सक्सेस पाना होता ना लाइफ में, उनको धर्म और कर्म का मार्ग हर आदमी को पसंद नहीं होता। कई लोग कुकर्म और अधर्म के मार्ग पर चलने के लिए अग्रसर हो जाते हैं बिना कुछ सोचे समझे। उनकी फितरत ही ऐसी होती है, उनकी करैक्टरिस्टिक्स गुंडे मवाली नफरत करने वाले ये आम होती हैं और आजकल उसी तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। सोच लीजिए धर्म की राजनीति के चलते आज हम किस दिशा में जा रहे हैं, कहीं बात ही नहीं हो रही बेसिक मुद्दा की। ये हमारा समाज है, ये आज की सच्चाई है। बदलना हमको होगा, जब तक कोशिश नहीं करेंगे, जब तक राजनीति से धर्म को निकाल कर नहीं फेंकेंगे भाई साहब, तब तक हमारा समाज गर्त में जाएगा। लिख कर लिख लेना, इतिहास गवाह रहेगा। नमस्कार।